वाट्सप्ट गाईज, I am Tejas, Welcome to my channel आज हम इस वीडियो में बात करने वाले है इंडस्ट्रियल रोबोटिक्स के बारे में जो की मेकैनिकल इंजिनिरिंग का एक इंपोर्टन सब्जिक्ट है जो चलिए शुरू करते है जो की मेकैनिकल इंजिनिरिंग का काफी आसान सब्जिक्ट है स्टुडन्ट इस सब्जिक्ट में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क गेन करने की महिशा रखते है अगर आप यह वीडियो एंटक देखते हो तो आपको पता चल जाएंगा की कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क आप कैसे गेन कर पाऊंगे तो चलिए शुरू करते है फर्स्ट इूनिट फंडामेंटल ओफ रोबोटिक्स पेपर पैटन हंड़ेट परसेंट थेरी इंड़ेट्रियल रोबोटिक्स इस सब्जेक्ट में हंड़ेट परसेंट थेरी है सभी यूनिट में ना की निउमरीकल देखते हैं इसके इंपोर्टन कोश्चन कुन-कुन से पूचे जाते पेपर में फर्स्ट है इसके भी चांसे सेवंटी परसेंट है और उसके साथ ड्रॉट निउट स्केज ऑफ रिस शोइंग विट वेरियस मोशन और यह भी कोश्चन हमेशा पूचा जाता है एक या दो साल बाद तो यह इस यूनिट के इंपोर्टन पाच कोश्चन है आप इसे एक्जाम के टाइम पर जरू पढ़के जाना चलिए सेकन यूनिट देखते है इस यूनिट में भी 100% थेरी यह बुच जाते है इसके तीन ही इंपोर्टन कोश्चन है जो कि 100% हर साल पेपर में आती ही आते है तो यह तीन कोश्चन आप जरू करके जाना इसके साथ दूसरा और तीसरा कोश्चन जो कि मैंने यह लिका है वह भी 100% आता ही आता है बस आपको अच्छी तरह से डाग्राम निकलनी है और उसका वार्टिंग प्रिंसिपल लिखना है तो चलिए थर्ड यूनिट की तरफ चलते है थर यूनिट है यूनिट है रोबोटिक्स रोबोट काइनामेटिक्स इस यूनिट में भी 100% ही पूची जाती है इसके चार बहुत इंपोर्टन कोश्चन है तो पहला है डिस्टिंग विश और एक्स्प्लेन दो फॉरवर्ड काइनामेटिक्स ये भी कोश्चन 100% आता ही आता है पेपर में उसके साथ दूसरा जो कोश्चन है वो भी 100% आता ही आता है हर साल यह दोनों कोशन एक साथ ही पूछ जाते है और जो तिसरा और चवथा कोशन है वह भी एक या दो साल बाद या एक सेमिस्टर के बाद रैंडमली पूछा देना चलिए फोर्थ युनिट देखते हैं फोर्थ युनिट है रोबोत सेंसर ये इन्टर्वु पॉइंट जो मैंने पहले दो question दिये वो तो 100% paper में ही आएंगे तो आप ज्यादा से ज्यादा mark gain कर सोकेंगे और 3rd question और 4th question है वो उसके भी chances बहुत ज्यादा है randomly or continuously वो question 1 semester के बाद 2 semester के बाद पुछे ही पुछे जाते हैं चलिए 5th question देखते हैं 5th question है robot cell layout इसमें जो पहले दो question है वो 100% आएंगे या आएंगे एक साथ आएंगे उसमें से पहला robot cell out with need sketch and state error detection and require and 3rd question robot and machine interface and 4th question explain different consideration in work cell design of robot ये दोनों 3rd and 4th question ये भी randomly पुछे ही पुछे जाते हैं 6 question देखते हैं 6 unit देखते हैं 6 unit है quantitative techniques for economics performance और ये यूनिट ठोड़ा लेंदी है मगर जो मैंने यहां पर 4 question दिये हैं अगर यह आप कर गिये जाते हो तो इस unit में भी आप ज्यादा से ज्यादा मार्क गेन कर पाओगे तो पहला दूसरा और तीसरा जो question है वो तो हर semester में पूछा जाता है उसमें से जो तीसरा question है वो तो 100% आएंगा ही आएंगा और जो चौथा question explain the loading and unloading वो भी एक याद दो semester के बाद पूछा ही पूछा जाता है तो फ्रेंट मैंने जो आप वो industrial robotics के 6 unit पे जो question बता है अगर आप वो question exam के लिए करके जाते हो तो आप 100% पासी होंगे as well as आप जादा से जादा मार गेन कर पाओं तो फ्रेंट आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजे ना अच्छा लगा तो डिसलाइक कीजे अगर आपको जानना है कि energy conversion 2 की पड़ाई कैसे कीजे साथ में design of mechanical drives की पड़ाई कैसे कीजे इसकी link मैंने description में दी की स्माइल